हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे class 10th का मिक्स्ड क्वेश्चन है जो बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला क्वेश्चन, यदि किसी आंकड़े की माध्यिका बारह एवं बहुलक अठारह है तो आंकड़ों का माध्य निकालें। यानी आंकड़े की माध्यिका कितना है? बारह और बहुलक है अठारह, तो आंकड़ों का माध्य निकालना है। तो चलिए, चूंकि माध्यिका कितना है, माध्यिका आपका दिया हुआ है बारह, बारह हो गया, बहुलक, बहुलक है आपका अठारह, तो निकालना क्या है? माध्य निकालना है। ठीक, देखिए माध्य बराबर होता है, इसका फॉर्मूला होता है, इसका फॉर्मूला होता है तीन गुना माध्यक प्लस बराबर बहुलक प्लस बहुलक प्लस दो गुना माध्य, यह आपका फॉर्मूला होता है। तो देखिए इसमें क्या है, तीन, माध्यक कितना है आपका बारह, बारह हो गया बराबर, बहुलक कितना है अठारह प्लस दो गुना माध्य, बारह तिया बारह तिया छत्तीस बराबर अठारह प्लस दो गुना माध्य। अब इसको करना क्या है कि छत्तीस है प्लस अठारह है तो हो जाएगा माइनस अठारह बराबर दो गुना माध्य, या छत्तीस में से अठारह घटेगा तो कितना हो जाएगा अठारह बराबर दो गुना माध्य, या इसको सीधा कर दें दो गुना माध्य बराबर अठारह और आपका हो जाएगा माध्य बराबर, माध्य बराबर अठारह और यह दो जो है बटा के नीचे आ जाएगा दो नवा अठारह, यानी माध्य आपका हो गया माध्य बराबर नौ, माध्य बराबर आपका हो गया नौ, यही आपका आंसर हो गया।
देखिए <clears throat> यह video कैसा लग रहा है आपको, यह क्वेश्चन समझ में आया या नहीं ज़रूर बताइएगा। देखिए चूंकि आपके पास माध्यक जो है दिया हुआ है बारह और बहुलक है अठारह, जिसमें माध्य निकालना है, तो इसका फॉर्मूला होता है कि तीन गुना माध्यक बराबर बहुलक प्लस दो इंटू माध्य। तो तीन का तो तीन हो गया फॉर्मूला का, माध्यिका कितना है आपके पास बारह बराबर बहुलक है अठारह, तो अठारह लिख दिए प्लस दो गुना माध्य, बारह तिया छत्तीस बराबर अठारह प्लस दो गुना माध्य, छत्तीस ठीक है अपनी जगह पर है, प्लस अठारह है तो माइनस अठारह बराबर दो गुना माध्य, छत्तीस में से अठारह घटेगा अठारह बराबर दो गुना माध्य। अब दो गुना माध्य जो है कि हम दूसर का साइड लाए और अठारह दूसरे साइड में डाल देते हैं, तो माध्य बराबर कितना हो गया अठारह बटा दो जो है बटा के नीचे आ जाएगा दो नमा अठारह, तो माध्य कितना निकल गया नौ आपका आंसर निकल गया। दूसरा प्रश्न को देखते हैं। एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, यानी एक आयताकार बाग है, इस तरह से आयताकार बाग होगा, लंबाई जो है कि चौड़ाई से चार मीटर अधिक है और इसका अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर, यानी आयताकार बाग का अर्ध परिमाप आपका छत्तीस मीटर है, तो बाग की सीमाएं क्या है ज्ञात करना है। यानी यहाँ पर हम मान लेते हैं कि बाग की चौड़ाई एक्स मीटर, कितना मान लिए एक्स मीटर, लंबाई, लंबाई यहाँ पर बता रहे हैं कि लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है। अगर आपका चौड़ाई एक्स है तो लंबाई कितना होगा एक्स प्लस चार। तो यहाँ पर हमने क्या मान लिया, माना कि बाग की चौड़ाई बराबर एक्स मीटर और लंबाई एक्स प्लस चार मीटर। ठीक, अब आयत का परिमाप, आयत का परिमाप होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, तो फॉर्मूला का दो है, लंबाई कितना है एक्स प्लस चार, तो एक्स प्लस चार यहाँ लिख दिए, प्लस है तो प्लस चौड़ाई, चौड़ाई कितना है यहाँ पर एक्स, तो यहाँ पर हमने एक्स लिख दिया। अब हो गया दो का दो, एक्स और एक्स को जोड़ देंगे तो कितना हो गया दो एक्स प्लस चार का चार हो गया।
प्रश्न से आयताकार बाग का अर्ध परिमाप बराबर परिमाप बटा दो होता है। तो यहाँ पर अर्ध अर्ध परिमाण जो है प्रश्न में आपको 36 मीटर दिया हुआ है और यहाँ पर परिमाप कितना निकला, दो इंटू टू दो एक्स प्लस चार लिख दिए बटा फार्मूला का है दो, दो से दो कैंसिल हो गया, छत्तीस का छत्तीस है, यहाँ पर दो एक्स प्लस चार। अब इसको हमने क्या किया कि सीधा कर लिए, दो एक्स प्लस चार बराबर ये छत्तीस जो है दूसरा साइड में रख दिए, दो एक्स बराबर छत्तीस प्लस है तो माइनस चार, दो एक्स बराबर छत्तीस में से चार घटेगा तो कितना हो जाएगा बत्तीस, या एक्स बराबर बत्तीस बटा दो, सोलह दूना बत्तीस, यानी एक्स का मान निकल गया कितना सोलह। अतः बाग की लंबाई बराबर एक्स माने हुए थे तो एक्स का मान कितना मिला हमको सोलह, तो सोलह मीटर हो गया। चौड़ाई माने हुए थे एक्स प्लस चार, तो एक्स की जगह पर कितना रख दिए सोलह प्लस चार का चार, सोलह चार बीस मीटर। तो आपका लंबाई हो गया बीस मीटर और चौड़ाई हो गया सोलह मीटर। अब हम लोग इसका तीसरा प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न है कि द्विघात समीकरण four x square minus five x plus three equal to zero का विविक्तकर ज्ञात कीजिए, फिर मूलों की प्रकृति बताइए। चूँकि आपके पास क्वेश्चन कितना है, four x square minus five x plus three equal to zero, तो यहाँ पर हमने लिख दिए चूँकि four x square minus five x plus three equal to zero जो आपका क्वेश्चन है लिख दिए। या ए बराबर कितना चार, बी बराबर माइनस पाँच यहाँ लिख दिए, सी बराबर तीन। तो विविक्ता जो होता है डी, डी बराबर इसका फॉर्मूला होता है B square minus four A C. B का मान मिला है माइनस पाँच, तो माइनस पाँच का स्क्वायर, फार्मूला का है माइनस फोर का फोर है, ए के जगह में है फोर तो यहाँ पर फोर लिख दिए, सी के जगह में थ्री है तो यहाँ पर थ्री लिख दिए। पाँच पचे पच्चीस, माइनस माइनस प्लस कर देगा, फिर माइनस चार चौका सोलह तिया अड़तालीस, तो पच्चीस में से अड़तालीस घटाएंगे तो यह हो जाएगा माइनस तेईस। अतः विविक्तकर कितना हो गया माइनस तेईस। चूँकि डी बराबर यानी डी से जो है डी ज़ीरो से छोटा हो गया, यानी माइनस में मान है तो वह ज़ीरो से क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, इसलिए दोनों मूल अवास्तविक होंगे। यही आपका आंसर है। दोस्तों यह video आपको कैसा लगा, video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि video सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।